Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। और करंट में अगर बात करेंगे तो पिछले एक साल में किसी इन्वेस्टर ने अगर इंडिविजुअल शेयर्स के अंदर किसी भी रेट से एंट्री करी होगी, भाई साहब वो निगेटिव ही होगा। ऑलमोस्ट सारे रिटर्न साल भर के निगेटिव हो चुके हैं। अब बहुत ही कम ऐसा इन्वेस्टर बचा होगा जिसने शेयर्स के अंदर डायरेक्टली पैसा डाला और उसका पॉजिटिव पोर्टफोलियो हो, ठीक है, बहुत ही कम ऐसा, क्योंकि सब खा चुका है पिछले एक डेढ़ साल का रिटर्न सब खत्म हो चुका है लोगों के, पन्ने पे ही रिटर्न आया, पन्ने पे ही रिटर्न निकल गया, ठीक है। अब लोग डरने लगे हैं। अब आपको वीडियो भी हर जगह देखने को मिल जाएंगे क्रैश वाले। मैं क्रैश के ज़्यादा वीडियो नहीं बना रहा क्योंकि सिंपल सी बात है, पैनिक क्रिएट करना ही क्यों है, क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ से बदल जाने वाली हैं। विद ड्यू रिस्पेक्ट बोल रहा हूँ, हम फिर से हाई लगाएंगे। मैं हमेशा रिवर्स में बोलता हूँ कि जब सबसे ज़्यादा लोग डरें उसी समय आपको अपॉर्चुनिटी दिखनी चाहिए, और जब सबसे ज़्यादा लोग लालच करें, एक सिंपल सा फंडा है, जब सबसे ज़्यादा लोग लालच करें उस समय मार्केट से दूर हटके रहना चाहिए और थोड़ा सा। और मैंने पास्ट की वीडियो भी अगर आप देख रहे होगे तो वहाँ पर जब निफ्टी पच्चीस हज़ार को क्रॉस करा तब मैंने आपसे बोला था कि भाई साहब अपने पैसे को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई भी करो, फिक्स डिपॉजिट के अंदर डिप्लॉय करो, ताकि जब मार्केट क्रैश आए तो एटलीस्ट आपके पास हैंडसम पैसा हो, ताकि वो थोड़ा थोड़ा करके आप डिप्लॉय करो। अगर आपने ऐसा किया था, पोर्टफोलियो को बहुत अच्छे से मैनेज कर रहे थे, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके कहाँ कहाँ अपॉर्चुनिटी आपको दिख रही है वहाँ पर जाएँ। इसी की वजह से केवल किनका अगर साल भर के अंदर अगर किसी बंदे ने म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा डाला है तो ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आप सभी के पोर्टफोलियो बचे होंगे। देखिए यही एक फ़ायदा होता है कि म्यूचुअल फंड का रिटर्न इतनी तेज़ी से नहीं गिरता है, चाहे इवन आपने स्मॉल कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड ही क्यों ना पकड़ा हो, ठीक है, इतनी तेज़ी से सरक नहीं रहा होगा रिटर्न। अच्छा, अब इंडिविजुअल शेयर्स की बात करते हैं, क्योंकि तभी हम इंडेक्स पर आएंगे कि बहुत सारे लोग बोलेंगे बाईस हज़ार छः सौ अब इंडेक्स आ सकता है। भाई ये इक्कीस हज़ार आ जाए, इवन बाईस सौ आ जाए, हमको कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता। Being a long term investor आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि मार्केट कहाँ जा रहा है। अगर मार्केट हज़ार दो हज़ार पॉइंट यहाँ से नीचे गिरे तो बस डिप्लॉय करना है, डिप्लॉय करना स्टार्ट करो। अब आप कहोगे CKD जी यार हज़ार दो हज़ार पॉइंट तो नहीं गिरेगा, तो मेरे भाई जितना गिरेगा उसके अकॉर्डिंग करो, फिर डरना क्यों है। अगर हज़ार पॉइंट आपको लग रहा है जैसे तेईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस है, बाईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस नहीं जाएगा, तो फिर दिक्कत क्या है मेरे भाई, दिक्कत क्या है, दिक्कत कहाँ है? जब डरना ही नहीं लगना चाहिए। हाँ शॉर्ट टर्म के लिए गिरा है ठीक है, फिर बढ़ेंगे हम, जो चीज़ गिरी नहीं फिर वो ऊपर जाएगी कैसे, ठीक है। तो मार्केट को गिरना भी जरूरी है, एक हैंडसम करेक्शन आ रहा है धीरे धीरे, हालांकि चूंकि अब अमेरिका से भी आपको अच्छी न्यूज़ सामने देखने को मिलेंगी, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन कूल ऑफ होगा, तो हो सकता है शॉर्ट टर्म में कुछ कंपनियां आपको रिटर्न और परफॉर्मेंस बना के ना दें, क्योंकि जब कंपनी के महंगा, जब कंट्री, किसी कंट्री के अंदर महंगाई बढ़ती है तो उसके कमोडिटी के प्राइसेस भी बढ़ते हैं, जिसकी वजह से कंपनी की बैलेंस शीट अच्छी दिखने लगती है आपको। प्राइमा फेसाई तो इन्वेस्टर कंपनी की बैलेंस शीट पर बिलीव करता है। तो आपको क्या करना चाहिए, देखिए अगर जैसे हुंडई का ही आईपीओ आया था, मैं एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले रहा हूँ, हुंडई का शेयर है, कंपनी ने गाड़ी बनाना तो ना बंद कर दिया, आपके तेरह चौदह हज़ार रुपये लगे, उसमें भी आप लॉस पे हो, कंपनी ने गाड़ी बनाना थोड़ा बंद कर दिया, कंपनी ने धंधा थोड़ा बंद कर दिया है, ठीक। कोई एक्स वाई जेड आपने कंपनी का शेयर लिया, एग्जाम्पल के तौर पर टेक्सटाइल सेक्टर नहीं चल रहा है, लोगों ने कपड़े पहनना बंद कर दिया कि हाँ शॉर्ट टर्म में शेयर यार साल दो साल के लिए अगर हो सकता है डीप डाउन ले जाए, बिल्कुल डीप चला जाए, नीचे चला जाए, ठीक है, फिर आएगा अगर आपको भरोसा है, धीरे धीरे एवरेज कर रहे थे, एक्यूमुलेट हो रहा था अमाउंट, तो एटलीस्ट लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा रिटर्न दिखाई दिखाई दिखाएगा ही दिखाएगा मार्केट। यही एक अपॉर्चुनिटी है, आगे लेकर के चलें, बुनाएं इसको। निफ्टी फिफ्टी की बात करें, तेईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस का ये पूरे चांसेस हैं कि बाईस हज़ार छः सौ तक ये निफ्टी आ सकता है। और बाईस हज़ार छः सौ अगर जिनके पास बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहते, पैसा भी नहीं है उनके पास, तो बाईस हज़ार छः सौ पे अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के कोई भी अच्छा म्यूचुअल फंड और जो आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर लगे, अगर आप कर सकते हैं तो उसको डिप्लॉय करके चलना। अगर आपको तब भी डर लगता है, आपको आज भी डर लगता है, तो चुपचाप देखो यहाँ पर, क्योंकि देखने से भी आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि देखिए बाईस हज़ार छः सौ आया, सब डर रहे थे, उसके बाद हो सकता है सत्ताईस हज़ार जाए, तीस हज़ार जाए, जो भी इंडेक्स जाए, इवन बाईस हज़ार से अगर पंद्रह हज़ार भी आ जाए तो दोनों साइड आपको नज़र आना चाहिए कि देखिए मार्केट तो गिरा था, ऊपर बढ़ा कि नहीं बढ़ा, ठीक है। इसके साथ साथ अच्छा मार्केट गिरा जो एक्सपेक्ट था लोगों का, और देखिए मार्केट वहाँ से नीचे गिर गया, इसका मतलब अच्छा हुआ आपने इन्वेस्ट नहीं किया था। दोनों ही चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। निफ्टी फिफ्टी तेईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस का है, लगातार गिर रहा है भाई साहब। हमने अमेरिका के जश्न मनाया, पूरे हिंदुस्तान ने जश्न मनाया अमेरिका में जो प्रेसिडेंशियल पद के इलेक्शन थे, और जश्न क्या बनाया, हमारा पोर्टफोलियो लाल हो गया। ये अमेरिका ही एक लॉजिक है। एक लॉजिक ये भी है, प्रेजेंट गवर्नमेंट की जो तीस सीटें कम है उसका भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट है कि जो सॉलिड डिसीजन थे वो नहीं आ पा रहे हैं। एक डिसीजन और भी है कि पीएसयू सेक्टर हो, ये सब ने बम्पर रिटर्न 2024 में बना के ऑलरेडी दे दिया था, तो जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ये शांत भी हैं, ठीक है। अब ट्रेन सेक्टर का ही ले लो, ठीक है। अब लोग बोलेंगे रेलवे सेक्टर काम नहीं कर रहा, रिटर्न नहीं दे रहा। भाई ट्रेनें बंद थोड़ी ना हो गई, ट्रेनें तो government back to back launch कर रही है। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के शेयर यानी कि पावर सेक्टर नहीं काम कर रहा है। भाई पास्ट में बहुत दे गया, चार पाँच रुपये के चलने वाले शेयर चार सौ पाँच सौ पहुँच गए, और क्या चाहिए। आपको लग रहा होगा कि भाई साहब रिटर्न है ना छः महीने में कंपनी डबल हो गई, आपने ये नहीं देखा कि वही कंपनी सोलह साल से स्ट्रगल कर रही थी, आपने स्ट्रगल नहीं देखा, आपने केवल छः महीने में बता दिया शेयर डबल हो गया, ठीक। तो सोलह साल का स्ट्रगल के लिए अगर आपको छः महीने में रिटर्न चाहिए तो सोलह पंद्रह सोलह साल का स्ट्रगल। इसीलिए बोलते हैं किसी भी म्यूचुअल फंड में किसी भी शेयर को पकड़ने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछो, और दूसरा पेशेंस और टाइम दोगे तो आपका पैसा बनेगा मार्केट के अंदर। निफ्टी बैंक देखो पचास हज़ार एक सौ उनासी, निफ्टी मिड कैप सब टूट के ख़त्म हो चुके हैं भाई साहब, लोगों का पोर्टफोलियो पूरा लाल हो चुका है। किसी भी आप इंडेक्स को उठा के देख लेना, चाहे स्मॉल कैप हो, मिड कैप हो, लार्ज कैप हो, फ्लेक्सी कैप हो, शेयर वाले तो सभी निगेटिव होंगे, ठीक है। अगर म्यूचुअल फंड की बात करें उनके पास थोड़ा बहुत और पड़ा होगा, हज़ार पॉइंट अगर यहाँ से निफ्टी फिफ्टी खिसक गया तो आप ये मान के चलना फिर म्यूचुअल फंड वाले भी साल डेढ़ साल से जो लोग इन्वेस्ट कर रहे थे वो भी निगेटिव हो जाएंगे। तो ये एक अपॉर्चुनिटी यहाँ लोग बोलेंगे कि 2008 वाला क्रैश आ सकता है, वैसा क्रैश नहीं आएगा क्योंकि वो सबको पता है, आदमी सब बेच बाच के लगा देगा अगर 2008 वाला क्रैश आया तो, क्योंकि इस बार चीज़ें बहुत बदल गई हैं। अमेरिका ने हालांकि एक लाख करोड़ का एफ I eyes ने, अमेरिका सॉरी एफ I eyes ने एक लाख करोड़ के ऊपर का माल बेच चुके हैं। उसके आगे भी अगर बेचते हैं तो यकीन मानो अगर उन्होंने दस बीस परसेंट ही केवल खरीदने को आ गए, हम दूसरे हाई पे पहुंच जाएंगे। तो डरने वाली चीज़ है नहीं, क्योंकि भाई आना तो पड़ेगा उन्हें, सब कुछ बेच के नहीं जा सकते। चाइना देखो वो जा नहीं सकते, अपनी कंट्री में वो लोग इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे नहीं, क्योंकि because diversify भी करना पड़ेगा और पूरे विश्व में इस समय सबसे अच्छे हालात हमारे भारत देश के हैं, तो इसका भी पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा, ठीक है। रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हमारी मजबूत हो रही हैं, और I C A I, the Institute of Chartered Accountant of India, ये जो तुम्हारे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, कंपनी की बैलेंस शीट बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसको लेकर के। हमारी सेबी बहुत अच्छा काम कर रही है, कंप्लायंसेज बहुत मजबूत हुए हैं इस देश के अंदर, तो जिसका पॉजिटिव सीधा सीधा इंपैक्ट कंपनी की बैलेंस शीट पर आएगा। इससे स्टेक होल्डर्स और इन्वेस्टर को बहुत फ़ायदा होगा लॉन्ग टर्म में। ये सारी पर्दे की चीज़ें हैं, क्योंकि शेयर आपको सामने दिखता है, उसके पीछे कितनी मेहनत, कितने लोग लगे रहते हैं, सरकार का किस तरीके से पार्टिसिपेशन रहता है, ये आप नहीं देख पाते, लेकिन मैं देखता हूँ क्योंकि मेरा प्रोफेशन इसी सेम बैकग्राउंड से मैं होकर के आता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में रखिएगा। हर हर महादेव बोलिए और डटे रहो मार्केट के अंदर, भाई साहब हिलना नहीं है, सीखना है, सीखना इस समय तो मेरा मानना है रोज़ मार्केट देखो, और जब मार्केट ऊपर चला जाए तो चुपचाप मोबाइल बंद करके किनारे धर दो। बहुत बहुत धन्यवाद।